संजीव रायपुर।
नमस्ते Madhya Pradesh वासियों, मैं हूं आपके साथ दिव्यांश शर्मा। आज बात होगी बिजली के बिल पर सियासी तकरार की, बात होगी बिजली बिल को लेकर कांग्रेस के आरोपों की और सरकार के पलटवार की। लेकिन डिबेट शुरू करने से पहले, अपने मेहमानों से सवाल करने से पहले आप दर्शकों से गुजारिश है, आप अपना अपना पिछले छह महीने का बिजली का बिल निकाल लीजिए, देख लीजिए, पढ़ भी लीजिए और समझ भी लीजिए, जिससे आप खुद भी आकलन कर सकें कांग्रेस के आरोपों में कितना दमखम है और सरकार का पक्ष रखने वाले मंत्री और विधायकों का जवाब तथ्यों और सही तर्क कितने आसपास है। बिजली के बिल को लेकर विधानसभा में जो हाई वोल्टेज ड्रामा चला, क्या उसका सरोकार बिजली उपभोक्ताओं से है या जनप्रतिनिधियों के अपने अपने सियासी नफा नुकसान से है? फिर चाहे वो सत्ता पक्ष से हो या विपक्ष से, जवाब जो भी मिले उसके बाद खुद जज जरूर कीजिएगा ये बिजली बिल का सियासी करंट है या फिर आपकी आवाज है। पहले देखिए रिपोर्ट। Madhya Pradesh विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आगाज हो गया है। सरकार और विपक्ष एक बार फिर आमने सामने हैं। अविश्वास प्रस्ताव पर बहस बुधवार को होनी है, लेकिन उससे पहले मंगलवार को बिजली के बिलों पर बहस छिड़ गई। कांग्रेस सरकार पर बरस पड़ी। हालात यहां तक पहुंच गए कि जबलपुर से विधायक तरुण भनोट ने ऊर्जा मंत्री पर विपक्षी विधायकों को डराने धमकाने का आरोप तक लगा दिया। स्पीकर से संरक्षण की मांग करने लगे। तरुण भनोट ने बिजली उपभोक्ताओं को गलत बिल भेजने का आरोप लगाया।
हर व्यक्ति बिजली के बिल से परेशान है पूरे Madhya Pradesh में, छोटे से लेकर बड़ा आदमी तक, व्यापारी, मजदूर, किसान, हमारी गृहिणियां, पर सरकार के कान में जू नहीं रेंग रही। तो हमने सदन में माननीय अध्यक्ष महोदय से निवेदन किया कि आपका संरक्षण हम सबको चाहिए। अगर इस सदन में हम आम जनता की बात नहीं उठाएंगे तो कहाँ उठाएंगे, और अगर मंत्री इस प्रकार से धमकाएंगे तो ये अच्छी बात नहीं है।
तो वहीं आदिवासी विधायक फुंदेला सिंह सदन में बिजली बिलों के पैम्फलेट पहनकर पहुंचे। अनूपपुर के पुष्पराजगढ़ के लोगों का हवाला देते हुए विधायक ने बिना बिजली कनेक्शन और मीटर के ही लोगों को हजारों का बिल देने का आरोप लगाया। स्थानीय लोगों ने भी बिजली विभाग पर ज्यादा बिल देने का आरोप लगाया।
पुष्पराजगढ़ विधानसभा के दुरांचल गांव जो हमारा रमना नंबर एक है, रमना नंबर एक में माननीय राष्ट्रपति महोदय द्वारा पोषित जो जनजा जनजाति समाज के बैगा जात के लोग वहाँ निवास कर रहे हैं, वहाँ कोई बिजली नहीं, कोई लाइट नहीं, कोई मीटर नहीं। इसके बाद भी पाँच पाँच हजार रुपए के, और ऐसा लग रहा है कि कोई एक व्यक्ति बैठ करके और ये सारे बिलों को बनाया है।
हमारे यहाँ पे आज इतने महीनों से हम देख रहे हैं, दो बल्ब का कनेक्शन है और आ रहा है बिल चार हज़ार, कहीं पैंतीस सौ, कभी दो हज़ार। ये बिजली बिल हम कहाँ से पेड करेंगे, कुछ समझ में नहीं आता। विद्युत विभाग वाले को बोलो तो बोलता है आपको पेड करना पड़ेगा। जहाँ तक हम जान रहे हैं हमारे बगल में भी कनेक्शन लगा ही नहीं है और बिल आ रहा है दो हज़ार तीन हज़ार। ये सब मिली भगत है विद्युत विभाग का। इनको इनको इनके ऊपर नकेल कसना चाहिए।
कांग्रेस के आरोपों को बीजेपी सरकार नकार रही है और कांग्रेस पर सियासत करने का आरोप लगा रही है।
जो कांग्रेस पार्टी के लोग आरोप लगा रहे हैं कि बिजली नहीं है, वास्तविकता तो ये कि उनकी खुद की बिजली, उनकी बत्ती गुम हो गई है कांग्रेसियों की, उनके पास कोई वोल्टेज बचा ही नहीं है, तो इसलिए बार बार चिल्ला चिल्ला कर कोई ना कोई मुद्दा मिले, ये जबकि अनर्गल और झूठा आरोप लगा रहे हैं। सत्यता तो ये सत्यता तो ये है कि वास्तविकता जो Madhya Pradesh में कांग्रेस की हालत है और देश में हालत है, ये उससे बौखलाए हुए।
अब सवाल यही है, क्या बिजली बिलों को लेकर कांग्रेस के आरोप सियासी हैं या बिजली विभाग की लापरवाही का खामियाजा उपभोक्ताओं को भुगतना पड़ रहा है? आकाश द्विवेदी के साथ प्रमोद शर्मा, जी मीडिया, भोपाल। तो बिजली बिल का जो सियासी झोलझाल आपने देखा, समझा, इस पर हम और बारीकी से इन डेप्थ बात करेंगे अपने मेहमानों से। हमारे साथ आज जुड़ने जा रहे हैं डिबेट में बीजेपी प्रवक्ता राजपाल सिसोदिया जी। राजपाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ कांग्रेस विधायक कुणाल चौधरी भी जुड़ गए हैं और इस डिबेट में आज हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा जी भी जुड़ गए हैं।
नमस्कार जी।
आप तीनों मेहमानों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक बार फिर से अपनी जनता से, अपने दर्शकों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने अपने बिजली के बिल निकाल लीजिए। हमारे मेहमान जो भी बोलेंगे जरा कैलकुलेशन कर लीजिएगा, कितना सच से परे है और कितना सियासत से परे है, किसमें कितनी सियासत है। राजपाल जी, सबसे पहला तो सवाल मेरा आपसे ही है, कांग्रेस के आरोपों को आप सियासत से क्यों जोड़ रहे हैं? एक विधायक तो पैम्फलेट्स लेकर विधानसभा पहुंच जाते हैं, वो ये दावा कर रहे हैं कि उनके क्षेत्र में जहां मीटर नहीं लगे हुए हैं, कनेक्शन नहीं है, उनके पास भी हजारों हजार रुपयों के बिल पहुंच रहे हैं, बिजली विभाग जिम्मेदार है और कोई एक व्यक्ति है जो बहुत बड़े स्तर पर गड़बड़ झाला कर रहा है। इस पर आपका तर्क?
देखिए, Madhya Pradesh विद्युत नियामक आयोग के निर्देश के अनुसार और टैरिफ के अनुसार Madhya Pradesh के अंदर जो स्थायी अस्थायी कनेक्शन है उनके बिल Madhya Pradesh विद्युत मंडल उपभोक्ताओं को देने का काम करता है और उसी के आधार पर उस नियामक आयोग के निर्देशों के अनुसार और टेरिफ के अनुसार ही ये Madhya Pradesh के अंदर जो तीन विद्युत कंपनियाँ हैं, ये तीनों काम करती है। और मैं नहीं मानता हूँ इस प्रकार से कि कहीं कोई इसमें कोई गड़बड़ी हो रही है। नियमित रूप से विद्युत के बिल आने का काम होता है, क्योंकि बिजली आप निर्बाध रूप से मिलने का काम हो रहा है। ग्रामीण क्षेत्र की अगर हम बात करें तो बिजली के लिए, सिंचाई के लिए बिजली 10 घंटे प्रतिदिन मिलने का काम हो रहा है। वहीं 24 घंटे गाँव की बिजली, घर की बिजली अलग फीडर करने का काम किया है। हमारी सरकार जब 2003 में Madhya Pradesh में आई थी, तब नंगे तार को अगर पकड़ लेते थे तो भी करंट नहीं था। बिजली माफ के नाम पर बिजली साफ थी Madhya Pradesh में। दिग्विजय सिंह जी का वो शासन भी हमने देखा है। परंतु उसके बाद में इन 18 सालों में Madhya Pradesh के अंदर बिजली के उत्पादन, उत्पादन के साथ में अतिरिक्त उत्पादन दूसरे राज्यों को हम बेचने की स्थिति में आए। आधारभूत स्ट्रक्चर हमने बनाने का काम किया, पोल नए लगाने का काम किया, तार लगाने का काम किया, हमने जो है पूरी व्यवस्था को ठीक करने का काम किया।
नहीं नहीं, कांग्रेस उत्पादन की तो बात कर ही नहीं रहा है। कांग्रेस उत्पादन को लेकर तो कोई आरोप लगा नहीं रहा है। कांग्रेस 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 का आरोप है कि बिजली के बिल बड़े गड़बड़ आ रहे हैं और इसको लेकर कोई सुनने को तैयार नहीं है।
परंतु बीच में परंतु परंतु बीच में 18 महीने की जब कमलनाथ जी की सरकार आई तो उन्होंने फिर से उस पूरी व्यवस्था को चरमराने का काम किया और उसका नतीजा है कि अब उसको लाइन पे लाने के लिए हमको लगातार उसके अंदर जो है सुधार के काम करना पड़ रहे हैं।
हम्म
और आज हम इस स्थिति में हैं कि Madhya Pradesh के अंदर हम निर्बाध रूप से 24 घंटा बिजली देने का काम कर रहे हैं।
सर, बिजली सप्लाई का तो इशू उठा उठा ही नहीं आज विधानसभा में।
कोई तकनीकी कारण से घंटे दो घंटे अगर कहीं बंद होती है तो वो भी पूर्व सूचना के अनुसार दी जाती है।
राजपाल जी, राजपाल जी, मुद्दा है बिजली के बिलों का। मैं कुणाल जी आता हूं। कुणाल जी, आप राजपाल जी के आ, सवाल जो उन्होंने बात, तमाम बातें कही हैं उसका जवाब आप जुबानी तौर पर ही देंगे या फिर अपने साथ कुछ कागजात भी लेकर आए हैं?
देखिए, अभी तो मैं कागजात नहीं लाया, कागज तो जनता देख रही हूँ, जनता के हाथ में है ना। और अगर आप मेरे को पहले बता देते और ये होता तो मैं और भी कागज लेके आता कि विधानसभा की जिन घरों में मीटर नहीं है वहां बिजली के बिल आ रहे हैं।
ठीक है।
और ये बात सदन में एक विधायक भी लेके आए, हमारे यहाँ की भी स्थिति और जो चीजें हैं वो जनता देख रही है। जनता से आपने कहा ना बिल निकाल लो, मेरा आग्रह है जनता से कि बिल निकाल ही लो कि पंद्रह महीने में कितना बिल आता था आपके घर का और आज की तारीख में कितना आता है। और आप अगर सही में है, अगर आपके किसी स्ट्रिंगर से, किसी चैनल पे काम करने वाले से, किसी से पूछ लेंगे उठा के कि पंद्रह महीने का कितना बिल था, आज का कितना बिल है, तो वो आपको साफ हो जाएगा, है ना।
नहीं, ये काम ठीक है। हाँ, बोलिए बोलिए बोलिए।
अब ये चैनल के आपके ऑफिस का भी पता कर लेना तो भी पता पड़ जाएगा। दूसरी चीज जो इन्होंने बातें, बहुत सारी बातें इसकी उसकी, तो अब ये एक इनकी क्लियरिटी साफ करी दूं कि बिजली के जितने संयंत्र लगाए ये दिग्विजय सिंह जी के शासनकाल में चल बने और कहीं ना कहीं उसका उपयोग करके बिजली मिल रही है। दूसरी चीज इन्होंने कहा विद्युत सेपरेशन का काम, ये मनमोहन सिंह जी की सरकार ने फीडर सेपरेशन राजीव गांधी विद्युतीकरण मिशन के नाम से पूरे देश के अंदर दिया था, जिसमें Madhya Pradesh में इतना बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है कि कितने खंभे आड़े रहते हैं, कितने तारों के अंदर गायब है और किस तरह के तार लगे, किस क्वालिटी के, जनता रोज परेशान होती है।
तीसरी चीज, जिन बातों को है कि ये बिलों की बातें हम कर रहे हैं, तो ये रोज जनता के बीच में जो लोग रहते हैं उनको रोज समस्या आती है। और आज सदन में आप आश्चर्य करेंगे कि सदन में कांग्रेस के विधायक नहीं, जो विधानसभा अध्यक्ष जी है, जब मंत्री जी चिल्ला चिल्ला के झूठ बोल रहे थे तो उन्होंने कहा मंत्री जी शांत हो जाओ, ये सच्चाई की बात है कि कहीं ना कहीं समस्या आ रही है, इसके निराकरण की बात करो। मेरे क्षेत्र में भी आ रही, जब हमने सदन में कि आप बता दो अगर आपके क्षेत्र में नहीं आ रही हो, जनता सुन रही है आपको, तो आप बता दो कि समस्या नहीं आ रही हो और इस तरह की समस्या नहीं है। तो सदन के मुखिया ने भी माना, सारे विधायकों ने भी माना। क्या है, बीजेपी को झूठ बोलने की आदत हो गई है। ये उस समस्या को समस्या समझना नहीं चाहते। एक किसान पांच हार्स पावर की मोटर खरीद के ला रहा है, बिल हमारे पास रखे पांच हार्स पावर की मोटर के कि हम कंपनी से पेटी पे खरीद के लाए, और जैसे ही हम आके लगाते हैं इनका कोई मीटर आता है वो साढ़े सात आठ हार्स पावर की बताता है। तो या तो गलती विद्युत मोटर बनाने वाली कंपनी की है या फिर गलती किसकी है, विद्युत विभाग के नकली मीटर की है। पर इन दोनों के बीच में किसान पिसता है। आज किसान का जो बिल सौ, जो घर का सौ रुपया आ रहा था, मोटरों का हमने सत्रह सौ पचास करा था और कहीं ना कहीं इसको ठीक करने की व्यवस्था करी थी। और किसान को डीपिया हम कभी भी जाए रोज देने का काम करते थे, सरकारी गाड़ियों से पहुंचाने का काम करते थे। आज धरातल की स्थितियां देखने से नहीं है, मुंह तो रोज चलाती है बीजेपी।
ठीक है,
अभी एक से भी जवाब मांगेंगे तो ये नहीं जवाब दे पाएंगे कि इन्होंने बिजली के बिल इतने बढ़ाए क्यों। ये सच्चाई है। घर के बिल अगर राजपाल जी देख लेंगे ना, इनके घर पूछ ले तो दूसरे को तो छोड़ो, इनके घर में पूछ ले कांग्रेस जमाने में कितना बिल आता था और अभी कितना बिल आता है, तो इनको समझ में आ जाएगा कि क्या स्थिति Madhya Pradesh की है।
ठीक है। डॉक्टर सत्यप्रकाश, आपने विधानसभा के दौरान हाई वोल्टेज ड्रामे से लेकर अब तक बहस सुनी और समझी। सवाल यह है कि क्या मुद्दा बिजली बिल का है, सवाल यह है क्या मुद्दा 2023 के विधानसभा चुनाव का है। क्यों ऐसी नौबत आ रही है कि बिजली बिल को लेकर ही पूरी तरह से डिटरमाइंड रहे विपक्षी पार्टी, लेकिन यहां पर तो धमकाने के भी आरोप लग रहे हैं और स्पीकर से संरक्षण की मांग की जा रही है। क्या आपको नजर आ रहा है, क्या आपको समझ में आ रहा है?
जी दिव्यांश जी, बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। देखिए, मैं विधानसभा में था, आसंदी से भी कुछ डायरेक्शंस मिनिस्टर्स को, एनर्जी मिनिस्टर्स को दिए गए हैं। लेकिन देखिए, आपने देखा होगा कि 2003 में बिजली, सड़क और पानी किसान से रिलेटेड चीजें हैं। हालांकि सड़क तो आम पब्लिक को भी जोड़ती है। ये ऐसे मुद्दे थे जिस पे कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह की तत्कालीन सरकार घिरी और वो साफ हो गई। और आपने देखा होगा कि उस तब से लगातार भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट यहां दिखती है। लेकिन आज जब 2023 के मुहाने पर प्रदेश बैठा हो और ये तीनों इश्यूज अगर ना आए तो बेमानी होगी पॉलिटिक्स में। लेकिन ये सत्य है, आपको मैं बता रहा हूँ कि बिजली का भले ही क्राइसिस कुछ थोड़ा सा सरकार ने या अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट ने कम किया हो सप्लाई का, लेकिन ये कोई झुटला नहीं सकता कि जो बिल आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं ऐसे बिल हैं जिन पर आदमी हास्यास्पद स्थिति में पहुँच जाता है कि जिसके यहाँ कनेक्शन भी नहीं है। हालाँकि पीसी शर्मा जी ने ये सवाल विधानसभा में उठाया और उन्होंने वो बिल भी शो किए, लेकिन मैं ये फिर भी कहना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं विकास एक सतत प्रक्रिया है, जो आज है उससे बेहतर कल करने की कोशिश की जाएगी। मैं यहाँ कुणाल जी के एक सवाल पर बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ कि Madhya Pradesh में वो 2003 के पहले का दौर एक ऐसा दौर था जिसमें कई इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन प्लांट सेटअप किए गए और जब कोई प्लांट सेटअप होता है या उसकी भूमिका आती है तो उसका जो जनरेशन होता है वो काफी समय बाद होता है और उसका फायदा कहीं ना कहीं बीजेपी लीड गवर्नमेंट को मिला। लेकिन ऐसा नहीं कहा जा सकता कि बीजेपी ने कुछ नहीं किया इस फील्ड में, बीजेपी ने भी इसमें बहुत कुछ किया। जो कई उन्होंने कई योजना है उनमें उसको कवर किया। हालाँकि कई जगह अगर एवरेज बिल देखा जाए तो वो कहीं ना कहीं इंदिरा गृह ज्योति योजना के लगभग बराबर आता है। भले ही कुछ कुणाल जी ये कह सकते हैं कि नहीं मेरा कम था, ये कह सकते हैं राजपाल जी कि मेरा ज्यादा था, लेकिन ये सत्यता है कि आज की जो स्थिति है वो कहीं ना कहीं मंत्री जी जो विभाग के हैं वो कहीं ना कहीं खंभों पर चढ़ जाते हैं, तार जोड़ने लगते हैं। क्या इतना बड़ा सेटअप है, इतना बड़ा एस्टैब्लिशमेंट है, इंजीनियर्स हैं, ऑफिशियल्स हैं, क्या इनका यूज करना मंत्री का काम है या स्वयं करना है? ये कहीं ना कहीं Madhya Pradesh की सरकार को घेरता हुआ दिखता है उनका ये कारनामा।
ठीक है राजपाल जी, सत्यप्रकाश जी जो बात कह रहे हैं आप जरा उसे समझिएगा और विस्तार से आप बताइएगा कि जो आप बता रहे हैं और जो सड़कों पर दिखाई दे रहा है वो डिफरेंट सिनेरियो है, तस्वीर जरा अलग अलग है जब आप ऊर्जा मंत्री को खंबे पर चढ़ते हुए देखते हैं या फिर किसी और अंदाज में देखते हैं। अब सवाल यह भी है कि बिजली बिल के मुद्दे पर अगर बिल आपको दिखाए जा रहे हैं तो क्या उसे आप नजरअंदाज कर रहे हैं यह कहकर कि कांग्रेस सियासत कर रही है या फिर गलती मानने से इनकार कर रहे हैं बिजली विभाग?
देखिए, इस मामले में मैं बहुत स्पष्ट करना चाहता हूँ, 100 यूनिट वाले जो बिल, बिजली बिल है, जो या बिजली कनेक्शन है, जो जिनको 100 यूनिट के बिल आते हैं, वो बड़ी संख्या में है Madhya Pradesh के अंदर। उसका आंकड़ा भी देने का काम सदन में हमारे मंत्री जी ने किया है। उसके साथ साथ में जो घरेलू उपभोक्ता है, जिन उपभोक्ताओं को बिजली के बिल जो आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं मीटर से आने का काम होता है। जहाँ मीटर नहीं है या जहाँ मीटर खराब हो गए या बदल दिए गए या बदले जाना है, वहाँ पिछले औसत जो रहता है उनका उस एवरेज के हिसाब से आते हैं। पूरा जो ये बिल का सेटअप है और बिल का जो गणना होने का काम है, ये Madhya Pradesh विद्युत नियामक आयोग के टैरिफ और निर्देशों के अनुसार होने का काम होता है, एक बात। दूसरी बात, कहीं ना कहीं खपत बढ़ने का काम हुआ है। आज हम ग्रामीण क्षेत्र में या सब जगह अगर देखते हैं तो घरेलू जो बिजली की खपत है वो बढ़ने का काम हुआ है।
राजपाल जी, अगर आप इजाजत दें तो मैं एक प्रैक्टिकल सवाल पूछूं।
ठंड के दिनों में विशेष करके,
नहीं, मैं एक प्रैक्टिकल सवाल पूछूं, अगर अगर विपक्ष, विपक्षी पार्टी, विपक्षी जनप्रतिनिधि, कोई भी नेता किसी भी तरह का बिल सामने रख रहा है तो उन बिलों की कॉपी लेकर क्यों नहीं क्लैरिटी के साथ दूध का दूध पानी का पानी कर दिया जाता है, ताकि आप भी पुरजोर तरीके से कह सकें क्या गलत है क्या सही है।
ठंड के दिनों में विशेष करके, ठंड के दिनों में जो है गर्म पानी से लगा के हीटर चलाने तक के काम होते हैं। निश्चित तौर पर सदन, निश्चित तौर पर सदन के अंदर वही बात होने का काम हुआ है। सदन में बाकायदा जवाब देने का काम किया हमारे सरकार के मंत्री ने। उसके अलावा भी बिजली बिल के त्रुटि के सुधार करने के लिए पूरा सेल बना रखा है। हर ग्रिड के ऊपर, हर उस स्थान पे जहाँ बिजली का बिल जमा होता है वहाँ इसका डेस्क है। तत्काल जो है उसके अंदर अगर कोई त्रुटि होती है तो उसको ठीक करने का काम होता है। अगर किसी उपभोक्ता के मन में कोई शंका होती है तो उसके शंका का निवारण का काम होता है। देखिए, ये बहुत बड़ा महकमा और बहुत बड़ा काम है।
ठीक है कुणाल जी,
हर व्यक्ति इसके अंदर जो है, हर व्यक्ति इससे कहीं ना कहीं प्रभावित होता है।
क्या राजपाल जी का जवाब को संतुष्ट कर पा रहा है इस लिहाज से कि किसी को भी किसी तरह की दिक्कत का सामना करना पड़ता है तो उसके लिए बिजली विभाग के पास तमाम व्यवस्थाएँ हैं उन शिकायतों को दूर करने के लिए?
तो इसलिए ये एक जन, हर जनता।
मेरा आग्रह चैनल से कि अपन एक दिन चलें धरातल पे, आप बोलो जिस मंत्री के आप बोलो मुख्यमंत्री के यहाँ, जिस मध्य प्रदेश के नहीं
सर, मेरा आग्रह आपसे यह, मैंने आपसे पहले भी एक बार कहा था और मैं बिल्कुल स्पष्टता से कहता हूं बात, आप जाएँगे तो हम भी पहुँच जाएँगे, हमें आपको हमें ले जाने की जरूरत नहीं है।
जी
आप जाएँगे नहीं नहीं, आप जाएँगे तो हम भी पहुँच जाएँगे।
मैं तो रोज ही जाता हूं, आपके चैनल पे भी पूछे ना, नहीं आपको मैं तो रोज ही पहुंच, नहीं नहीं एक मिनट रुको, रोज ही पहुँचता हूं, नहीं नहीं एक मिनट, आप तो नहीं पहुँच पाएँगे, मैं तो रोज ही पहुँचता हूँ, धरातल पे रहता हूँ, इसी धरातल की बात करता हूँ।
जी। हम्म
बिजली विभाग में जाके देख तो लो समस्या क्या है, किस कौन सा हेल्प डेस्क बना हुआ है, किसके बिलों का निराकरण हो रहा है, किसकी स्थिति क्या है। यहाँ पे बंठा ढार के अलावा कुछ भी नहीं हो रहा है। Madhya Pradesh की हालत बिजली विभाग में यह है, खेतों के अंदर रोज ट्रांसफार्मर खराब हो रहे हैं, बिजली के रोज ट्रांसफार्मर, दिन में 25-25 ट्रांसफार्मरों की ये स्थिति है। ई एंड एम के माध्यम से जो इनका होता है, जो ट्रांसफार्मरों को सुधार के देते हैं वो स्थिति, रोज दो दो दिन से ज्यादा ट्रांसफार्मर नहीं चलते, ओवरलोड ट्रांसफार्मर चलते हैं। जैसे भी गरीब आदमी 10% पैसा भर के अपने ट्रैक्टर ट्रॉलियों से लाता है, रोज ग्रामीण व्यवस्था को ना तो ये देख पा रहे हैं ना समझ पा रहे हैं। इनने घरों के बिलों को बढ़ा दिया है, मोटरों के बिलों को बढ़ा दिया है, बिजली देना कम कर दिया है। Madhya Pradesh के अंदर किसान से लेके हर आदमी प्रताड़ित है और उसके बाद चोरी और सीना चोरी करते हैं। जब सदन के अंदर बात उठाओ, सड़क के ऊपर बात उठाओ तो कहीं ना कहीं झूठ बोलते हैं। जनता धरातल के ऊपर आप जिस दिन जाके देखेंगे, मैं तो रोज जाके देखता हूं, रोज समस्या से दो चार होता हूं, इसीलिए खुलेआम ताकत के साथ बात को रखता हूं, कहीं ना कहीं जनता के मुद्दों को उठाता हूं।
कुणाल जी, मैं तो फिर से गुजारिश ये करूँगा कि आपकी पार्टी ने बड़े स्तर पर भारत जोड़ो यात्रा की, उसे लगातार कवर किया गया। आप कहीं भी धरना अपने विरोध प्रदर्शन किया पिछले कई सालों में, लगातार वो कवर किया गया।
तो ये आप लोगों में बहुत कुछ निर्भर करता है क्या आप दिखा रहे हैं और फिर हम आपके साथ जुड़ रहे हैं और वो तस्वीर लगातार दर्शकों तक पहुंचती है, यकीन मानिए। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर सत्यप्रकाश, मामला क्या इतना पेचीदा हो चुका है कि इस पर यूं ही सियासत गर्माती रहेगी या समस्या के हल की तरफ भी आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे? प्रदेश बड़ा है, जनसंख्या भी उस लिहाज से ज्यादा, जनसंख्या भी ज्यादा है और बिजली कनेक्शंस को लेकर जब बात की जाती है, अभी भी ऐसे कई क्षेत्र हैं जहां पर आ, बिल को लेकर थोड़ा सा तामझाम नजर आ रहा है, झोलझाल नजर आ रहा है। सरकार कह रही है व्यवस्थाएं हैं, किसी की शिकायत है वो दूर कर दी जाती है। क्या आपको ऐसा दिखाई दे रहा है?
हालांकि बिल्कुल आपने सही कहा कि ऊर्जा मंत्री ने यह भी कहा कि अगर इस मामले में शिकायतें आएंगी हम उनको निपटाने का काम करेंगे, लेकिन मैं आपको फिर कह रहा हूं, ये मुद्दा आपने ये कहा कि ये बना रहेगा या ये डिसॉल्व हो जाएगा, ये मुद्दा बड़ा राजनीतिक मुद्दा है। अगर कहीं सरकार इसमें घिरती है तो अपोजिशन पार्टी इस मुद्दे को जिंदा बनाए रखेगी, क्योंकि ये, ये ऐसे मुद्दे होते हैं जिससे न केवल किसान बल्कि हर व्यक्ति जुड़ा होता है और ये सीधा इंपैक्ट डालता है। ये चीज भी सही है कि Madhya Pradesh की जो गवर्नमेंट है, जिसमें स्पेशली मैं फोकस कर रहा हूं एनर्जी डिपार्टमेंट को, ऊर्जा डिपार्टमेंट की स्थिति है कि वो फाइनेंशियल क्राइसिस में है, चाहे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का पैसा हो या जनरेशन कंपनी का पैसा हो। ऐसी स्थिति में अगर इंदिरा गृह ज्योति योजना के अंतर्गत जो सब्सिडाइज बिजली प्रोवाइड की जा रही थी लोगों को, उसको कंटिन्यू रखना या उसको बंद करना, ये कहीं ना कहीं सरकार के लिए ऊहापोही की स्थिति बना दी गई है। हालांकि ये भी सत्य है कि जो बिजली के बिल आ रहे हैं, जहां कंजम्पशन कम है वहां पर लगभग उसी तरह के बिल आते हैं, लेकिन ये बड़ा पॉलिटिकल मुद्दा, चाहे पानी की सप्लाई,
नहीं, ये भी तो आरोप लग रहा है ना कि ना मीटर है ना कनेक्शन है फिर भी बिल आ रहे हैं, ये कांग्रेस का आरोप है ये।
ये बिल्कुल, अरे वाह, बहुत अच्छा सवाल आपने फिर पूछा। ये मैंने विधानसभा में आज देखा कि उन्होंने बिल प्रस्तुत किया, उन्होंने बाकायदा नाम बताया कि फलाने, ये क्या है।
हम्म
देखिए, इस समय बिजली का मैंने कहा कि जो तीनों वितरण कंपनियां हैं बिजली विभाग की, वो तीनों ही कंपनियां गहरे घाटे में हैं। अब घाटे की पूर्ति करने के लिए उनको सिर्फ एक ही रास्ता दिखता है कि हम जो पेंडेंसी है जहां बिल में उन पर लगाते जाएं, पर उसमें ये मॉनिटरिंग नहीं हो पा रहा कि वो डिस्कनेक्ट हो जाए, कि वो डिस्कनेक्ट हो गए।
नहीं डॉक्टर सत्यप्रकाश, नहीं, तीन बातें हो सकती हैं। नहीं नहीं सत्यप्रकाश जी, तीन बातें हो सकती हैं। या तो लापरवाही बढ़ती जा रही है, जानबूझकर किया जा रहा है, या फिर इसे नजरअंदाज किया जा रहा है।
इसमें मुझे ऐसा लगता है कि जब मिनिस्टर या सीएम डांट लगाते हैं तो वो लोग क्या करते हैं कि स्थिति तो फेस तो वो कर रहे हैं बेसिकली, भले ये घोषणा कर दें, कुछ भी कर दें, सामना तो उनको करना पड़ता है। तो वो क्या करते हैं कि रेवेन्यू जनरेट करने के लिए जो पुराने पेंडिंग बिल हैं या उनमें वो ये जांच नहीं कर पाते कि ये कनेक्शन एग्जिस्टिंग है या नहीं है, किस पर हम कितना बिल लगा रहे हैं।
ठीक है,
एक बहुत अच्छा मुद्दा है, ये बड़ा मुद्दा बन सकता है कि किसान पांच हॉर्स पावर की मोटर लगा रहा है, उसको साढ़े सात हॉर्स पावर की समान बिल मिल रहा है। तो ये देखिए, विपक्ष तो ऐसे मुद्दे ढूंढती है जिसके कारण कहीं ना कहीं सरकार गिरे, और ये 2023 के लिए ये बड़ा मुद्दा बन सकता है। हालांकि विधानसभा में यह भी चर्चा हुई, आप सुना होगा, यहां विधायक भी बैठे हैं, कि किसी ने कहा कि अगर बीजेपी नुकसान में जाएगी तो सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा मंत्री के कारण जा सकती है, उनका जो फेल्यूर है उसके कारण।
ठीक है, ठीक है, देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा है, बहस हमने की, हर मुद्दे को सामने रखा, जनता यही उम्मीद कर रही होगी जिसका भी बिल थोड़ा सा ऊंचा नीचा रह गया, कम आया या ज्यादा आया, जो भी हुआ होगा, कि बिल ठीक से आए और जितनी बिजली का इस्तेमाल हमने किया है उतने पैसे हमें चुकाने पड़े, तो जेब पर बोझ नहीं पड़ेगा। यही उम्मीद जनता करती है। अब देखने वाली बात होगी कि जो बिल सामने रखे गए हैं उन बिलों को लेकर क्या आने वाले दिनों में तर्क और तथ्य पेश किए जाते हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए, इस चर्चा में जुड़ने के लिए। और फिलहाल वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के उस पार हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के मुद्दे की।